हलो एवरिवान मेरा नाम है हीरल और आपका आज में यू, यू के जरनी यूटूब चैनल पर स्वागत है अगर अभी तग आपने मेरी यूटूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हैं तो जल्दी से जल्दी आप मेरी यूटूब चैनल पर जाएए और वहाँ पर बैल आइकन को प्रेस करके मेरी चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए क्योंकि मैं ना जॉब, स्टेडी, ट्रावेल और अगर इंफोमेटिव वीडियो बनाती हूँ और आज का जो ये वीडियो है बहुत ही जादा एक्साइट एंद धमाकेदार होने वाला है आप सुचोगे वो कैसे तो आज मैं आपके लिए सबसे जादा और सबसे इजिएज और एक सिंपल लेकिन बहुत जादा धमाकेदार इंफोमेशन लेके आई हूँ अगर आप अभी भी इंडिया में हो या फिर यू के आने का प्लान कर रहे हो या तो फिर यू के आ चुके हो तो यू के आने के बाद सबसे पहला स्टैप क्या होता है that is opening up bank account अगर आप सोचोगे अभी कि bank account open करना अरे वो तो कितना easy task है माम आप ये क्या बोल रहे हो जी नहीं अगर आप UK में आ चुके हो student visa पे या तो dependent visa पे या तो फिस seasonal work visa पे या any other visa category पे तो UK में bank account open करना it's not a very easy task कि आपके लिए challenging हो सकता है मैंने ना यहां पे बहुत लोगों को परेशान होते हुए देखा है खास करके newcomers like students तो आप ज़रा भी घबराना मत क्यूंकि आप मेरे चैनल को subscribe कर चुके हो इसके लिए आप ये वीडियो पे बने रहना और मैं आपको बताऊंगी अगर आपके पास documentation बहुत सारे नहीं है और आप newcomer हो UK में फिर भी आप है ना easiest way में bank account उपर कह सकते हो तो चलिए मैं आपको सबसे पहले बताती हूँ कि UK में कितने टाइप के banks होते हैं और bank account कैसे open करना है देखिए UK में तो दो टाइप के सबसे पहले bank होते है first होता है offline bank account अब ये offline bank account क्या है कि जिसकी physical branches आपको all over UK में available मिलेगी that means आपको in person bank जाना है और आपको आपका bank account open करवाना है अगर आप bank में जाते हो तो फिर से वही हो जाएगा they will ask you lots of documentation like a BIP card जिसे बोलते है biometric resident permit जिसे UK आने के पाद post office से collect करना होता है लेकिन it will take a time 2 to 3 weeks तो तब तक मैं क्या मेरा bank account open नहीं करूंगी जी नहीं ऐसा बिलकुल भी नहीं है second they require your passport agreement letter rental copy या तो university का offer letter और ये सब UK आते ही आपके पास होना impossible है वो कैसे नहीं आपके पास agreement letter होगा अगर agreement letter कब आपको मिलता है जब आप एक साल के लिए UK में कौन सा भी property को आप rental पे लेते हो नहीं आपके पास council बिल होगा नहीं electricity बिल होगा फिर क्या होगा आपको उसके लिए wait करना होगा लेकिन ये सारे time frame में अगर मुझे कोई transaction करने I mean to say अगर मुझे उनिवर्सिटी में payment करना है मुझे यहाँ से payment किसी को भेजना है या फिर मुझे payment मंगवाना है तो क्या मैं ऐसी बैठी रहोंगी जी नहीं इसके लिए UK में second bank account type होता है online bank account which is very easy and simplest way to open तो आज मैं आपको मेरा experience share करूँगी live and practical जब मैं UK में आई थी तो मैं भी offline bank जैसे के HSBC Lourdes and Barclays सारे bank में visit करके आई थी और सभी ने मेरे पास ये सारे documentation मांगे फिर मुझे समझ में आया कि यहाँ पे सिनारियो तो सब bank में see me है फिर मैंने खुद को ज़ादा परिशान ना गरतू है मैं घर आई और मैंने google किया तो मैंने उसमें पाया बहुत सारी online bank account भी open होते है फिर भी उसमें भी आपको क्या require होता है BRP card लेकिन ऐसी UK में तीन banks है जो मैं आपको खुद personally recommend करूँगी कि जिसमें सिफ passport के बेस पे आप आपका bank account open कर लोगे वो है Monzo bank account तो आईए सबसे पहले जानते हैं कि यह Monzo bank account क्या है तो देखिए This is a Monzo bank account यह जो Monzo bank account है वो आप easily अपने phone से free of cost open कर सकते है यह कैसा दिखेगा तो इसका कुछ ऐसा एक आपको view दिखाए देगा उसके बाद मैं आपको बताऊंगी देखिए यहाँ पे 8 million से भी जादा लोगों क्या prefer करते है Monzo bank account यह कुछ अगर account open करने के बाद आपके जब mobile में आप आप इंस्टाल करते हैं तो कुछ ऐसा view आपको दिखाए देता है अब मैं बताऊंगी कि Monzo bank account तो सबसे पहले यह क्या है fully regulated है government के तरू मतलब आपको अभी बिल्कूल भी इंचन लेनी की जरुवत नहीं है इसके customer support भी 24 by 7 hours अवेलेबल होते है प्लस 2022 में इससे British bank के दारा अवाड भी दिया गया है आप easily money को एक जगा से दुसरी जगा बेश सकते हो पूरे all over the UK even you can do the transfer in India also ठीक है तो इसमें बहुत सारे आपको benefits है अभी आपको bank account open कैसे करना है तो सबसे पहले आपको bank account open करने के लिए आपको google में जाना होगा और आपको वहाँ पे monzo bank account type करना होगा सबसे पहले वो आपको मांगेगा आपका register mail id तो you have to write your register mail id in that then you will get to learn email on your register email id आपको वो link open करना है then they will ask you very normal details your name, your surname, your email id, your postal address मतलब आप जहाँ पे UK में आप रहते हो वहाँ का सिब आपको एक pin code यानी postal code डालना होता है उसके बाद आपको सिफ आपका passport upload करना होता है once you will done with all the procedure आपको एक video calling, conferencing call आता है जिस पे आपकी KYC होती है done, आपका bank account open हो गया और दुसरे दिन आपके पास आजाता है आपका debit card त्वी debit card आपको से आपको के mobile app में आपको monzo bank account डाउंलोड करना होता है and through your debit card you can activate your account thank you आपका सारा काम कर सकोगे और हाँ सबसे पहले मेरे YouTube चनल को सस्क्राइब जरूर करना ओकी bye-bye thank you